हे दोस्तों आपकी लाइफ में कोई ना कोई एक लड़की ऐसी जरूर होगी जिसे आप पसंद कर रहे होगे और आप सोच रहे होगे यार कास ये लड़की मेरी गल्फरेंड बन जाया है बस ये मेरी पुरी दुनिया बन जाया है इसके बाद मुझे कुछ नहीं चाहिए और आप उसे इंप्रेस करने के लिए बहुत सारी मेहनत कर चुके हो सहाइद भू आपको लैन भी देने लगी है वो भी आप में इंटरेस्टेड है लेकिन आप डर रहे हो लेकिन सबसे जरूरी पॉइंट ताव आता है जब आप उसे प्रिपोस करते हो और प्रिपोस करने के दे सकते हो उसके साथ में लेकिन सबसे ज़्यादा पॉइंट ये की लव लेटर में लिखें गया तो आज की वीडियो में आपको बहुत ही प्यारा लव लेटर छोटा सा लव लेटर देने वाला हूं ज्यादा लंबा भी नहीं है आप इसे एकर किसी लड़की को भेज लगेगा उपर की लाइन में आपको लिखना है डियर फिर लड़की का नाम अपनी गल्प्रेंड का नाम जो भी आपकी गल्प्रेंड का नाम है या फिर उसका निकनेम ठीक है उसके बाद एक लाइन का गैब देना है और फिर आपको बहापे लिख देना है मुझे पता है कि प्यार का एहसास को लिख कर बैय करना आशान काम नहीं लेकिन हम ऐसा कर रहे हैं मैं अपनी सवी फिलिंग्स को आपके साथ सेर करना चाहता हूँ तो मैं अपना बनाना चाहता हूँ बड़ी मुश्कल से मैंने अपने शपनों की रानी को असल जिन्दगी में देखा है उसे मैं खोना नहीं चाहता मैंने अपने शपनों की एक रानी को देखा था आप उसी की तरह लगते हो मैं राजा तो नहीं लेकिन मैं आपको अपनी रानी जरूर बनाना चाहूंगा मुझे प्यार करना नहीं आता और नाहीं मुझे अपने प्यार का इजहार करना आता है मैं तो बस यही जानता हूँ कि इस पूरी दुनिया में आप एक नए शवेरी की तरह हो जिसने मेरी जिन्दगी ही बदल दी तुम मेरे ना हुए तो कोई गम नहीं तुम मुझे ना चाहो मुझे कोई गम नहीं मैं तुमारा हूँ चाहे तुम मेरी जान ले लो मुझे कोई फरक नहीं पड़ता I love you कब से कहने की हिम्मद चुटा रहा हूँ कि तुम से मौबत है कितनी जाने ऐसा आज क्या हुआ कि दिल ने कहा के ही डालू जब किताब के पन्नों की सपेदी तुमारे चेहरे पर चमकती है तो दिल रुकसा जाता है जब हसी की टहरारी लहा कर मेरे कानों तकाती है बक्त थमसा जाता है कि जाने आज ऐसा किया हुआ कि दिल ने कहा के ही डालूं कितनी मुभवत है तुमसे कितनी मुभवत है तुमसे और उस के बाद आप नीचे चाहऊ तो एका सायरी और बढ़ा सकते हो और उसके बाद आप उसका नाम लिखके उस में फूल फूल चिपका के आप अच्छे से उस लवलेटर को अच्छे से बना सकते हो देखना है लड़की को लवलेटर बहुत जदा पसंद आएगा कि लड़कियों को लवलेटर पशंद होता है हम उनके सामने से बोलते हैं तो सायद वो सरमा भी भी किसी को भेज़ सकते हो तो दूस्तों अगर वीडियो पसंद आ गई है तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना अगर आप चैनल पर नए आए तो प्लीज आपको सब्सक्राइब कर देना जिससे आर मैं और भी अमेजिंग और अच्छी वीडियो आपके लिए लेकर आता करूं धन्यवाद